हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F thirteen Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन का wifi कनेक्ट होने पर भी आपके wifi का इंटरनेट नहीं चल रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारा wifi जो है मोबाइल फ़ोन का कनेक्ट होने पर भी wifi का इंटरनेट काम नहीं करता है। तो इसके सॉल्यूशन के लिए आपको करना है क्या, सबसे पहले आपको है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ये पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप कर देना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा। फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, wifi का इंटरनेट काम नहीं करता है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की कमियाँ जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन की जो है ना, जो है ना नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना है, ठीक है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे wifi के इंटरनेट में प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए मोबाइल फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर की साइड ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको मिलता है, सर्च आइकन पर टैप करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है और सर्च करना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ये रीसेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे रीसेट पे टैप करना है। तो आपको अगले पे आपका फोन जो है ना आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब इसके बाद आपको फिर से जो है इसे रीसेट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आप जो मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपकी जो wifi के इंटरनेट की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लें। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन अगर दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हो जाएगा और आपके wifi के इंटरनेट की जो प्रॉब्लम होगी वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना यह है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। देखिए दोस्तों आपको अपने मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट करने के लिए ना आपको अपने मोबाइल फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये कनेक्शन का ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलेगा, ये मोबाइल नेटवर्क का, मोबाइल नेटवर्क पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये एक्सेस पॉइंट नेम का ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन टैप करना है। आपको नीचे की, आपको जो है ना ये ऊपर की साइड ये छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे टैप करना है। आपको नीचे की साइड ये रीसेट एपीएन सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसे आपको रीसेट पे टैप करना है। आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा APN setting reset to default. इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट कर दीजिए, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको आखिरी प्रोसेस करना यह है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फोन को है ना रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते कोई भी, तब आपको अपने फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ठीक है। फोन को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फोन का ना सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करके सर्च करना है। तो आपको नीचे की साइड सर्च रीसेट का ऑप्शन मिलेगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, आपको रीसेट पे टैप करना है। तो इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे की साइड और फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की wifi की इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा, सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको जो है अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस आपको बताया, सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके wifi के इंटरनेट की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी।